श्री गुरु सच्चिदानंद साईनाथ महाराज की जय। साईनाथ आपकी सभी मनोकामनाएँ पूर्ण करे। आशा करती हूँ आपका दिन मंगलमय हो। पुत्र प्राप्ति की वरदान की कथा आपको सुनाते हैं। म्हालसापति पर बाबा की असीम कृपा थी। बाबा की शरण में आते ही उन्हें वैराग्य हो गया था। वह आत्मज्ञान भी प्राप्त कर चुके थे। उन्हें ईश्वर से सब कुछ दिया था, मगर उन्हें इस बात का दुख था कि उनके कोई पुत्र ना था। केवल तीन पुत्रियाँ ही थी। एक बार म्हालसापति ने बाबा के साथ मस्जिद में बैठे अचानक ही बाबा ने कहा, म्हालसापति, मैं जो तुम्हें बताने जा रहा हूँ, उसे ध्यान से सुनना। अभी अपने घर जाओ और विश्राम करो, तुम्हें घर एक सुंदर सा बालक जन्म लेगा। म्हालसापति ने बाबा की बात पर अधिक ध्यान न दिया और वहीं बैठे रहे। बाबा समझ गए कि म्हालसापति अब पुत्र मोह से विरक्त हो चुके हैं। उन्होंने काशी राम शिंदे को बुलाया और कहा, शिंदे, तुम इनको उनके घर ले जाओ, आज वह यहाँ नहीं सोएँगे। उस दिन श्री कृष्ण जयंती का पर्व था। काशी राम शिंदे बाबा की आज्ञा का पालन करते हुए म्हालसापति को उनके घर छोड़ आए। दिन बीतते गए। म्हालसापति फिर बाबा की भक्ति में मग्न रहने लगे। उन्हीं के साथ मस्जिद में रहने लगे। एक दिन बाबा को कही बात सत्य सिद्ध हो गई। पूरे एक साल बाद म्हालसापति के यहाँ एक बालक ने जन्म लिया। माता पिता ने उसका नाम मार्तंड रखा। इस प्रकार माँ की गोद में खेलता कूदता मार्तंड बड़ा हो गया। अब वह विद्यालय जाने लगा, लेकिन अचानक ही एक दिन उसने विद्यालय जाने से मना कर दिया। उस बालक के मन में ब्रह्म ज्ञान की इच्छा जाग गई थी। अब वह स्कूल नहीं जाता था और न ही पढ़ाई लिखाई में उसका मन लगता था। मार्तंड में आए इस अचानक परिवर्तन से उसके माता पिता हैरान थे। फिर भी वह उसे विद्यालय भेजना चाहते थे, मगर वह विद्यालय न जाकर मस्जिद में छुप जाता था। एक दिन बाबा ने म्हालसापति से कहा, म्हालसापति, तुम इस पुत्र की चिंता मत करो, इसका दायित्व तो मुझ पर छोड़ दो। इस प्रकार बाबा बा, बाबा की शरण में आ गया। बाबा ने उस बालक को भली प्रकार देखकर उसे कई विद्याओं में पारंगत किया। आगे चलकर वही बालक मार्तंड महाराज के नाम से प्रसिद्ध हुआ। ओम श्री गुरु सच्चिदानंद साईनाथ महाराज की जय। ओम साई राम। आशा करती हूँ मेरे द्वारा सुनाई गई कहानी आपको पसंद आएगी। प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।